Hello, 4th class students, I am starting your EPS class, today 31st of July and we are studying about 2nd chapter and extended family Extended मतलब होता है विस्तरत बड़ा, यानि कि एक बड़ा परिवार Let's learn about, इस चेप्टर में हम क्या क्या पढ़ेंगे, इस चेप्टर में हम study करेंगे Extended family, यानि कि विस्तरत परिवार, family gathering, जो परिवार के लोग इखटा होते हैं, gather होते हैं Good family environment, परिवार के लिए अच्छा वातावरन देखिए, यहाँ पर मेहिका और रादिका हैं, मेहिका रादिका से पूछी है Hi Radhika, do you know the meaning of extended family? Radhika, क्या तुम extended family का मतलब जानती हो? तुम, Radhika क्या कहती है मेहिका से? Yes, मेहिका, uncles, aunts, cousins and nephews who do not live with us are our extended family हमारे चाचा जी, चाची जी, हमारे जो भाई बहन हैं, nephews हैं, जो हमारे साथ रहते नहीं हैं या हमारे जो गुवाजी बगरा हैं, जो हमारे साथ रहते नहीं हैं वही क्या हैं हमारे extended family हैं? देखो हमारी family के ऐसे बहुत सारे members होते हैं, जो हमारे साथ में रहते नहीं हैं लेकिन होते तो वह हमारे family के members ही हैं, उनको फिर हम relatives में count करने लग जाते हैं ठीक है? तो वह हमारे extended family है, जैसे हम अभी यहां पर study करेंगे देखना आपको समझा जाएगा the people whom we live with are our immediate family the people whom we live, जिनके साथ हम रहते हैं, are our immediate family वो हमारे immediate family है, मतलब अभी आप जिनके साथ रह रहे हो, जो आपकी family में members रह रहे हैं वो आपकी immediate family है, कैसी family है? वो immediate family है parents, brothers, sisters and grandparents make up our immediate family mostly हमारे गर में कौन रहता है? दादा दादी रहते हैं, ममा पापा रहते हैं और हमारे sister brother रहते हैं, तो वही क्या है? हमारी immediate family है वो हमारी immediate family है, अब हम पढ़ेंगे extended family family members, like our uncles, aunts, cousins and nephews are our extended families हमारी परिवार के सदस्टेर जैसे uncle, auntie, cousin, nephews, ये सभी हमारी extended family हैं जो फिलाल हमारे साथ रह रहे हैं, जो हमेशा हमारे साथ रहते हैं, वो हमारी immediate family है ये वो member है, जो हमारे साथ रहते नहीं हैं, लेकिन हैं हमारे family के members, ठीक है? तो वो extended family हो गई जो हमारे पापा की साथ के जो relatives हैं, उनको हम paternal relatives कहते हैं ठीक है, जैसे पापा की साथ के relative कौन हो गई? हमारे चाचा हो गई, हमारे बुआ हो गई, हमारे दादा दादी हो गई ठीक है, कोई अगर ताउत आईजी हैं, तो वो हो गई तो ये हो गई हमारे paternal relatives The relatives from our mother's side, the relatives from our mother's side are called maternal relatives ममा की side के जो relatives होते हैं, उनको maternal relatives कहते हैं maternal relatives कोन से हैं? ममा की side के relatives कोन से हैं? Like our नाना नानी, मामा मामी और उनके जो बच्चे हैं, ठीक है, वो maternal relatives में आ गए Both maternal and paternal relatives are part of our extended family तो जो maternal और paternal दोनो relatives ही हमारी extended family होते हैं Keeping in touch, ध्यान में रखने वाली बाती When our extended family members live in the same town or city, we often visit each other Keeping in touch, keeping in touch, जैसे हम एक दूसरे से मिलते जूलते रहते हैं न, आपस में कभी जैसे छुट्टियां हो गई हैं, आप नाना नानी के घर जा रहे हैं ठीक है, आपके बुहाजी के बच्चे आपके घर आ रहे हैं, आपके अंकल आंटी हैं, वो भी आपके घर आ रहे हैं तो keeping in touch, हम लोग जैसे touch में रहते हैं तो when our extended family numbers live in the same town or city, we often visit each other जब ये हमारा जो extended family विस्तरत परिवार है, इसके जो members हैं अगर वो एक ही शहर में या एक ही कस्वे में, एक ही गाम में हम लोग रहते हैं तो we often visit each other, तो हम एक दूसरे के घर जाते रहते हैं जाते रहते न, if they are out of town, we may visit them during vacations if they are out of town, अगर वो हम लोगों से दूर, जहां हम शहर या कस्वे में रहते हैं वहां से दूर रहते हैं, तो हम लोग साल में एक या दो बार vacations के टाइम पर मिलते हैं जब छुट्टियां होती हैं, तो उस टाइम मिलते हैं वी, right letters, हम खत लिखते हैं अब वो दूर आ नहीं सकते हैं, तो हम क्या करते हैं, right letters, उनके लिए letters लिखतेते हैं and send emails या फिर internet के जरीए उनको email लिखते हैं टू अवर, cousins, to keep in touch जो हमारे cousins हैं, उनके पास हम letter भेजते हैं या उनके पास हम email भेजते हैं, ताकि to keep in touch हम उनके touch में रह सकें, हम उनकी जानकारी रख सकें, उनके बारे में पता रख सकें we send greeting cards on their birthday जब उनके birthday होते हैं, cousins के, तो हम उनके लिए क्या भेजते हैं? greeting cards भेजते हैं and call them, और साथ में उन्हें call भी करते हैं to wish them on special occasion और जो खास अवसर होते हैं, उन पर उन्हें विश भी करते हैं जैसे New Year wish करते हैं, Holy wish करते हैं दिपावली wish करते हैं, Christmas wish करते हैं ठिक है न? उनके birthday wish करते हैं तो जो खास-खास occasions होते हैं occasions त्योहार जो होते हैं उन पर हम अवसर जो होते हैं खास उन पर हम उनको विश भी करते हैं this strengthens the bond with our relatives and helps make a united family this strengthen यही ताकत the bond क्या होती है bond बंधन with our relatives हमारे रिष्टेदारों के साथ यही एक जो यह बंधन जाती है एक बंधन बंजाता है मिल जूलकर and helps make a united family और हमारा परिवार जो होता है वो united हो जाता है संगठित होता है जब कभी हमारे घर में कोई member की तवित खराब हो जाती है वो hospitalized हो जाता है या हमारे घर में कोई बड़ी परिशानी आ जाती है तो आप देखते होगे कि हमारे सभी ये जो extended family members है ये एकठा हो जाते हैं हमारी help करते हैं या हम दूसरों की help करते हैं तो इससे क्या समझा जाता है कि हमारा हम सब अलग-अलग रहते हैं लेकिंग हम united family हैं एक ही परिवार है जब भी कभी परिशानी आती है तो हम सब एक नजर आते हैं ठीक है आज इतना ही आप इस chapter को यहां से यहां तक study करना इससे आगे कल पढ़ेगे so thank you bye have a nice day